हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम लोग चेक कर रहे हैं कि जिनके बारे में आप दिन और रात सोच रहे हैं वो वो आपके बारे में जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, बिकॉज ये रीडिंग timeless है, वो आपके बारे में उस वक्त क्या सोच रहे हैं, इस कनेक्शन का इमीडिएट फ्यूचर क्या हो सकता है, कब तक हो सकता है, क्या ब्लॉकेज है, कैसे रिमूव हो सकती है एंड आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। लास्ट में हम लोग चेक करेंगे आपके किसी भी क्वेश्चन का आंसर येस है या फिर नो है। Without much further ado let's get started. Friends, positive energies को एक्सचेंज करें, वीडियो को जल्दी से लाइक करें, अपने पर्सन को विजुअलाइज करें, डीप ब्रीथ लें। सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। बॉटम में है हमारा पेज ऑफ कप्स। मैं यहाँ पे फ्रेंड्स स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन ना बहुत कुछ छुपाते हैं आपसे। यस, आपके पर्सन ना काफ़ी कुछ छुपाते हैं आपसे, जिसकी वजह से आपके मन में भी बहुत सारे डाउट्स आते हैं कि आखिर ये पर्सन चाहता क्या है या आखिर ये पर्सन चाहती क्या है। वैसी वाइब्रेशंस यहाँ पर काफ़ी स्ट्रांगली आ रही हैं। मैं ऐसा भी स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि जब आप इनसे क्लियरली बात करने की कोशिश करते हैं या फिर आप इनको कंप्लेंट्स देने की कोशिश करते हैं कि आपने मेरा कॉल नहीं उठाया या आपने मुझे अटेंड नहीं किया या आप मुझे इग्नोर कर रहे हो, तो भी इस पर्सन का ये हाल दिखाई देता है कि ये पर्सन या तो बहुत ही प्यारी प्यारी बातें करके आपको पटा लेते हैं, आपको अपने अकॉर्डिंग कर लेते हैं, या फिर वैसी वाइब्रेशंस भी आ रही हैं कि आपको ना थोड़ा सा समझा कर फटाफट से वहाँ से कट लेते हैं कि फटाफट निकल जाओ, नहीं तो पता नहीं कितने क्वेश्चंस के आंसर्स देने ना पड़ जाएं। वैसी वाइब्रेशंस फ्रेंड्स यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। Cancer, Pisces, Scorpio, Gemini, Libra, Aquarius की एनर्जी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। हो सकता है इस एनर्जी से आप ऑपरेट कर रहे हो या आपके पर्सन। Seven sixteen twenty five number या फिर ये डेट्स काफ़ी प्रोमिनेंट दिखाई देती हैं आपके लिए, आपके पर्सन के लिए या फिर आप दोनों के कनेक्शन के लिए। मैं स्ट्रांगली फ्रेंड्स ये भी फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन ना सम टाइम ऐसा बिहेव करते हैं कि आपको लगता है कि कहीं ये आपको चीट तो नहीं कर रहे, कहीं ये आपको धोखा तो नहीं दे रहे, कहीं ये किसी और के साथ तो नहीं है या किसी और को तो नहीं पसंद करते। वैसी वाइब्रेशंस भी आपको आती होंगी।
Queen of swords and the sun, ऐसा भी लग रहा है यहाँ पर कि आपके पर्सन ना बहुत सारे लोगों की लाइफ में ऐसी भी वाइब्रेशन आ रही है कि आप लोगों का कनेक्शन ना ऑनलाइन बना है, ऑनलाइन ये कनेक्शन बना है। और स्ट्रांगली मैं ये भी फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन ना आपसे डरते हैं। हो सकता है कि आप में से कई लोग उनसे एज में काफ़ी ज़्यादा बड़े हों एंड ये काफ़ी you know या तो इमेच्योर हैं energies में या फिर एज में काफ़ी ज़्यादा कम हैं आप लोगों से, तो ये आपसे डरते हैं। इन्हें लगता है कि आप इनका झूठ पकड़ लोगे, आप इनकी लाइक मैनिपुलेशन को समझ लोगे। अगर ये अपनी फीलिंग से भाग रहे हैं या आपसे कुछ छुपा रहे हैं तो बहुत जल्दी आप लोगों को अंदाज़ा हो जाता है कि आखिर ये कर क्या रहे हैं, जिसकी वजह से ना आपके पर्सन आपसे काफ़ी ज़्यादा डरते हैं। ऐसा लगता है उन्हें कि ज़रा सा आपके पास बैठे नहीं कि उनकी पोल खुली नहीं, वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ रही हैं। आप में से कोई ऐसा भी हो सकता है कि आप विडो हैं, सेपरेटेड हैं, या आप, आपके पर्सन सिंगल हैं, या फिर वो विडो और सेपरेटेड हैं, आप सिंगल हैं, वैसी वाइब्रेशंस भी हैं। द टावर है यहाँ पर और ऐसा लग रहा है किंग ऑफ कप्स। मैं स्ट्रांगली यहाँ पर यह भी फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन आपको प्यार बहुत करते हैं, आपके पर्सन आपको प्यार बहुत करते हैं और आपको परमानेंट खोने से काफ़ी ज़्यादा डरते हैं। तभी आपके पर्सन को लगता है कि ऐसा ना हो कि उनकी किसी गलती और मिस्टेक की वजह से आप नाराज़ हो जाएं एंड ये कनेक्शन परमानेंटली टूट जाए। तो बहुत स्ट्रॉन्ग फ्रेंड्स वाइब्रेशंस आ रही हैं कि आपके पर्सन को बहुत डर लगता है कि कहीं आप उनसे बहुत ज़्यादा नाराज़ ना हो जाओ और ये कनेक्शन हमेशा हमेशा के लिए टूट ना जाए, बिखर ना जाए। आप में से कई लोग सेम जेंडर रिलेशनशिप में भी होंगे, वैसी वाइब्रेशंस भी आ रही हैं। एंड वहीं आप में से कई लोगों के पर्सन ना उनके फादर से या उनकी मदर से या उनकी वाइफ से काफ़ी ज़्यादा डरते होंगे, वैसी वाइब्रेशंस भी आ रही हैं कि कोई बहुत ही टॉक्सिक और डोमिनेंट पर्सनालिटी है उनके यहाँ, जिसकी वजह से वो बहुत डर डर कर आपके कनेक्शन में भी आगे बढ़ते हैं। वो चीज़ें भी यहाँ पे आ रही हैं। आपके पर्सन आपसे खुद ही दूर भागते हैं और जब दूर भाग जाते हैं तो आपको स्टॉक भी करते हैं। अब हम थोड़ा सा क्लैरिफाई कर लेते हैं कि जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं उस टाइम वो क्या फील कर रहे हैं। फाइव ऑफ वैंड्स की एनर्जी है। ऐसा लग रहा है हाल फिलहाल में आप लोगों का किसी बात पर कोई झगड़ा हुआ है एंड आपके पर्सन आपसे जल्द से जल्द मिलना चाहते हैं और मिलने का कोई बहाना ढूंढ रहे हैं। वो वाइब्रेशन है जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं।
फोर ऑफ वैंड्स की एनर्जी है। ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन जल्द से जल्द आपको कॉल मैसेज करना चाहते हैं, आपके साथ रीयूनियन में आना चाहते हैं और आपको काफ़ी ज़्यादा सेक्सुअली, रोमांटिकली और फिजिकली मिस कर रहे हैं। टावर क्यों है? एस ऑफ कप्स, अगर आप लोग पोज में हैं, ब्रेक ले रखा है कनेक्शन में या फिर किसी तरह का कोई सेपरेशन फेज चल रहा है, तो आपके पर्सन सारे लड़ाई झगड़ों को ख़त्म करके अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग्स को जाहिर करके इस रिश्ते में रिकन्सिलेशन करना चाहते हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, एक नया मौका मांगना चाहते हैं आपसे। एंड आपके पर्सन को ये भी पता है कि इस टाइम आप उनसे बहुत नाराज़ हैं, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा डर भी रहे हैं। यहाँ पे टावर, यहाँ पे टावर, किंग ऑफ कप्स के साथ है द वर्ल्ड। 110% आपके पर्सन को ये भी पता है कि आपकी नाराज़गी में भी उनके लिए काफ़ी ज़्यादा फीलिंग्स हैं, प्यार है। और आपके पर्सन भी अगेन इस कनेक्शन में, इस कनेक्शन में रीयूनियन चाह रहे हैं, रिकन्सिलेशन चाह रहे हैं, आपको मनाना चाह रहे हैं। Ace of cups, ace of wands इस कनेक्शन की नई शुरुआत करना चाह रहे हैं। वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। द एम्परर क्यों है? प्लीज़ यूनिवर्स बताएँ। एम्परर है लवर्स। अगर अभी तक अपने सॉरी अगर अभी तक आपके पर्सन ने सिर्फ अपनी प्रैक्टिकल अपनी प्रैक्टिकल साइड आपके सामने रखी है, एटीट्यूड में रहे हैं, ईगो में रहे हैं, डोमिनेंट थोड़ा सा बिहेवियर उनका रहा है, लेकिन अब वो आपको लेकर, इस कनेक्शन को लेकर इमोशनल हो रहे हैं। आपके साथ बाय हार्ट शादी, रीयूनियन और बच्चे चाह रहे हैं। एंड बहुत ही स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशन आ रही है कि आप में से बहुत सारे लोग ट्विन फ्लेम और सोलमेट कनेक्शन में हो सकते हैं। एंड इन दिनों आपको ट्रिपल सेवन और इलेवन इलेवन एंजल नंबर्स काफ़ी ज़्यादा दिख रहे होंगे। इफ़ येस तो please mention this in the comment box. अब हम लोग चेक कर रहे हैं नेक्स्ट आप लोगों के कनेक्शन में क्या हो सकता है इमीडिएटली एंड कब तक हो सकता है। तो टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। आपके पर्सन, अगर बात यहाँ पर वेडिंग की है तो, और बॉटम में है फोर ऑफ पेंटिकल्स, तो इमीडिएटली इमीडिएटली जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, within four days to ten days आपके पर्सन आपको लेकर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होने वाले हैं, आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा ऑब्सेस्ड होने वाले हैं। स्ट्रांगली मैं फील कर पा रही हूँ कि अगर आप लोगों की शादी या रीयूनियन उनकी फैमिली की वजह से नहीं हो पा रहा, तो अपनी फैमिली से या फिर आपकी फैमिली से वो आप दोनों के कनेक्शन, शादी और रीयूनियन के बारे में खुलकर बात करने वाले हैं। वैसी वाइब्रेशंस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आ रही हैं। अब हम चेक करेंगे फ्रेंड्स कि इस कनेक्शन में क्या ब्लॉकेज है एंड आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। एंड लास्ट में हम चेक करेंगे येस और no reading, right? Please universe बताएं इस कनेक्शन में क्या ब्लॉकेज है एंड मेरे व्यूअर्स के लिए क्या गाइडेंस है इस कनेक्शन को लेकर। सोलर प्लेक्सस चक्रा, आप लोगों को नीड है सोलर प्लेक्सस चक्रा को हील करने की या फिर करवाने की। आपका या फिर आपके पर्सन का सोलर प्लेक्सस चक्रा जो है वो हील नहीं है, जिसकी वजह से कॉन्फिडेंस की काफ़ी ज़्यादा कमी आ रही है। हीलिंग बिगिंस, और हीलिंग डिवाइन आपकी कर भी रही है और कई लोगों ने हीलिंग शुरू कर भी दी है और कई लोगों को करनी है, राइट। और यहाँ पे भी है लव अबाउंड्स। लव तो है आपके आसपास बहुत ज़्यादा, लेकिन बस वही है कि कहीं ना कहीं उस लव को आप या आपके पर्सन समझ नहीं पा रहे हैं और एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। थोड़ा सा अपने लव की वाइब्रेशंस को एक्सपेंड कीजिए, जो लव आपकी तरफ आ रहा है उसको एक्सेप्ट कीजिए, फील कीजिए बाय हार्ट आपको क्या चाहिए, अपने दिल की सुने, ठीक है। मन तो आपका भी नहीं लगता आपके पर्सन के बिना, चाहे आप उनसे जितना भी नाराज़ हैं, लेकिन अभी भी आपके मन में सिर्फ वही हैं। आप उनको छुप कर देखते हैं, उनसे बात करने के बहाने ढूंढते हैं, उनकी फ़िक्र आपको होती है, लेकिन नाराज़गी भी यहाँ पर है। फाइनली येस और नो, आई होप आप लोगों ने क्वेश्चन चूज़ कर लिया होगा। हम चेक कर रहे हैं उसका आंसर येस है या फिर नो। फोर ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है एंड बॉटम में है नाइन ऑफ कप्स। तो डिवाइन आपको कह रही है कि आपकी जो भी विश है, जो भी क्वेश्चन है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट वो विश फुलफिल होगी। तो a big yes for you friends. बस आपको करना क्या है, आपको करना बस इतना ही है कि जिन थिंग्स से आप ओवर अटैच हैं, थोड़ा सा डिटैचमेंट वाले मोड में आ जाए, देन ऑटोमेटिकली आप एक मैग्नेट बन जाएंगे एंड जो भी आपके डिज़ायर है वो आपकी तरफ खुद ही अट्रैक्ट होनी शुरू हो जाएगी। Thank you so much for watching friends. Have a lovely day. Take care. May God bless you.